Hi friends, welcome back to my channel. और फ्रेंड्स, आज आप लोग के साथ मैं बहुत इंपॉर्टेंट सी वीडियो शेयर करने जा रही हूँ और ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो है। काफ़ी टाइम से मुझे जो है रिक्वेस्ट आ रही थी कि हमारे आरसे का जो मिरर है वो टूट गया है, प्लीज़ आप उसको लगाना बताइए, क्योंकि हमें बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रहा है कि किस तरह से लगाना है। तो ये जो वीडियो है आप सभी के लिए है, उम्मीद है आप लोगों को अच्छा लगेगा। तो यहाँ देखिए, इस तरह का जो है मैंने मिरर बनाया था और वो हमारा मिरर इसमें का टूट गया है। तो अभी इसे किस तरह से लगाना है ये मैं आपको अच्छी तरह से बताऊँगी। तो यहाँ पे देखिए मैंने ले लिया है एट इंच का, आठ इंच का मैंने मिरर लिया है। और ये देखिए ये मिरर बहुत ही ज़्यादा पतला है, जो इसकी क्वालिटी है बिल्कुल भी अच्छी नहीं है, मुझे अच्छी मिली नहीं, क्योंकि महाराष्ट्र औरंगाबाद में जो है इस तरह के ही मिरर आते हैं, काफ़ी महंगा होता है तो लोग लेते नहीं हैं। तो इस तरह का जो है मिरर, पतला वाला मिरर मुझे मिला है और ये मुझे फोर्टी रुपीज़ का मिला है मार्केट में। तो चलिए कोई नहीं, जो मिरर है उतना कुछ क्वालिटी इसकी अच्छी नहीं है, पर फिर भी आप लोग को दिखाना है किस तरह से मिरर को अटैच करना है। तो इसलिए जो है मैं मार्केट से ये मिरर लेके आई हूँ और आप लोग के साथ ये वीडियो शेयर कर रही हूँ। उम्मीद है आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगेगी। तो बिल्कुल भी आप लोगों को परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप लोग का शीशा टूट जाता है तो बहुत ही आसान तरीके से आप उसको दोबारा लगा सकते हैं। तो अब यहाँ पे हम सबसे पहले ट्राई करते हैं ये जो हमारी रिंग है यहाँ से शीशे को बीच में फिट करने की। तो यहाँ पे हमें इस तरह से जो है ये देखिए रिंग के नीचे से हम पहले ट्राई करते हैं कि ये जो शीशा है लगेगा या नहीं। तो ये देखिए यहाँ पे जो है ये जो धागे हैं इसके वजह से यहाँ पे ये मिरर बिल्कुल भी देखिए अंदर जा ही नहीं रहा है, यानी ये जो तरीका हमारा फेल हो गया है। तो चलिए अब दूसरे स्टेप में हम दूसरे तरीके से इसको यहाँ पे सेट करेंगे मिरर को। तो यहाँ पे क्या करना है, ये जो धागे हैं देखिए मिरर बनाते टाइम हम दो रिंग लगाते हैं, एक रिंग हमारी नीचे जाती है और एक रिंग हमारी ऊपर आती है। तो यहाँ पे क्या करना है, जो बीच वाले जितने भी थ्रेड्स हैं सबको एक बराबर में इस तरह से बीच में से कट कर लेना है और इस तरह से धागों को दोनों तरफ कर देना है हमें। तो यहाँ पे आधा आधा धागा देखिए हो गया है। अब ये जो मिरर है हमारी नीचे वाली देखिए आराम से यहाँ पे इस तरह से उठ गई है। अब इसके बाद इस मिरर को हम बीच में इस तरह से सेट कर लेंगे बढ़िया से। ये देखिए यहाँ पे जो गैप है दोनों रिंग के बीच में यहाँ पे हम रखेंगे और नीचे के तरफ यहाँ पे अच्छी तरह से इसको हम सेट कर लेंगे और धागे भी अच्छी तरह से देखिए बराबर कर लेंगे। और दोनों तरफ से हमें रिंग में जो है चेक करते हुए और रिंग को और बीच में मिरर को हमें अच्छी तरह से पहले डाल देना है। अब यहाँ पे देखिए सबसे इम्पॉर्टेंट यहाँ पे हमें क्या करना है, ये जो धागे हैं इनको लाइटर से इस तरह से मेल्ट करना है बढ़िया से और दोनों को एक दूसरे के साथ हमें बढ़िया से दबा के चिपकाना है। ध्यान रखना है यहाँ पे धागे हमें बहुत ही अच्छी तरह से और सावधानी से चिपकाना है। तो यहाँ पे अगर हम सावधानी से और अच्छी तरह से धागे को चिपकाते हैं तो हमारा मिरर बिल्कुल भी पीछे के साइड से निकलेगा नहीं और अच्छी तरह से यहाँ पे ये फिक्स हो जाएगा। और वैसे भी देखिए ये जो पोर्शन है वो बैक साइड को है तो बिल्कुल भी गंदा भी नहीं दिखेगा क्योंकि पीछे का हिस्सा है तो यहाँ पे फ्रंट साइड में कुछ भी दिखने वाला नहीं है। तो आप इस तरह से आराम से धागे को यहाँ पे अच्छी तरह से स्टिक कर सकते हैं।
तो एक एक जो है यहाँ पे हम धागे को मेल्ट करते जाएंगे और दोनों को साथ में चिपका के पूरा अच्छी तरह से हम जो है यहाँ पे चिपका लेंगे। देखिए फ्रंट साइड जो है इस तरह से हमें चेक कर लेना है कि जो शीशा है थोड़ा सा साइड में ना हो, और उसके बाद हम धागे को बढ़िया से यहाँ पे स्टिक करते जाएंगे। तो ये बहुत ही जो है काफ़ी टाइम से मुझे रिक्वेस्ट जो थी मैं पूरा नहीं कर पा रही थी, तो जिसका भी कमेंट आया था मुझे उसके लिए मैं जो है सॉरी कहना चाहूँगी कि मैं टाइम पे आपके साथ ये वीडियो नहीं शेयर कर पाई। बट जैसे मुझे देखिए मुझे टाइम मिला, और सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट बात ये है कि मेरा कोई मिरर जो मतलब आरसा है फूटा नहीं था, लेकिन अब फूट गया है, इसकी वजह से जो है मैं आप लोग के साथ ये वीडियो शेयर कर रही हूँ। तो अब यहाँ पे देखिए इसी तरह से हम सारे धागे को जो है स्टिक कर लेंगे। तो आप लोगों को ये तरीका पसंद आया हो, मेरी वीडियो अच्छी लगती हो तो आप मेरे वीडियो को ज़रूर से लाइक और शेयर करिए एंड चैनल ज़रूर से मेरा सब्सक्राइब करिए। इसी तरह की वीडियो जो है मैं हमेशा आप लोग के साथ नई नई डिज़ाइन के साथ शेयर करते रहती हूँ। आप लोग को अच्छा भी लगता है, लेकिन आप लोग कॉमेंट जो है बहुत ही ज़्यादा कम करते हो, तो कॉमेंट भी किया करिए, मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। तो ये देखिए सारे धागे यहाँ पे मैंने अच्छी तरह से इस तरह से जॉइन कर लिए हैं और पूरा हमारा पीछे का जो हिस्सा है देखिए बढ़िया से जो है तैयार हो गया है। और आगे का भी आप देख सकते हैं कि मिरर हमारी बहुत ही अच्छी तरह से यहाँ पे सेट हो गई, बिल्कुल भी नहीं लग रहा है कि हमने दूसरा मिरर यहाँ पे लगाया है। तो ये देखिए बन के ये तैयार हो गया है और बहुत ही टाइट और अच्छी तरह से यहाँ पे मिरर हमारा बीच में बैठ गया है। तो इस तरह से देखिए यहाँ पे ये जो मिरर मैंने लगाया है बहुत ही आसान तरीके से मैंने आपको बताया है कि किस तरह से लगाना है। उम्मीद है आप लोगों को ये तरीका पसंद आया होगा। तो वीडियो मेरी अगर आपको अच्छी लगी हो तो आप इस वीडियो को ज़रूर से लाइक और शेयर करिएगा, कमेंट करिएगा एंड चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि ये जो वीडियो है काफ़ी लोगों को मदद देने ही वाली है, क्योंकि बहुत लोग के मिरर टूट जाते हैं। तो ये काफ़ी जो है ये वीडियो यूज़फुल है, तो शेयर ज़रूर आप इस वीडियो को करिएगा।
सो फ्रेंड्स, मैं बहुत ही जल्दी आप लोग के साथ macrame की फिर से एक नई वीडियो लेके आऊँगी। तब तक के लिए बाय बाय।